अभी अमारी लगबग देड़ घंटे की सुनवाई खत्म हुई है चुनाव आयोग में हमारी तरफ से रिस्पॉंडेंट्स जो हैं जवाद देही पहली बार चुरू हुई और हमने कुछ बहुत ही शौका देने वाले बहुत ही अजीबों गरीब चीजें तत्य चुनाव आयोग के सामने रखे मुख्य इसमें था कि जो दस्तावेस याचक ने एप्लिकेंट ने चुनाव आयोग में फाइल किये थे हमने लगबग 20,000 ऐसे एफिडेविट ढूने हैं और हमने 8,900 उसमें से एफिडेविट की चा ब्रश तरीके से विक्र तरीके से दस्तावेस और हलफ नामों पे अनेकों प्रकार की तुटियां हैं जो दिखाता है कि ये फोरजरी है ये फ्रॉड है उदारन के तौर पे एक कैटेगरी है जहां कि व्यक्ति विशेश मृत है जिसकी मृत्य हो गई है उसका भी डाला गया है तीसरा कैटेगरी है कई ऐसे एफिडेविट हैं जिसमें जो पद लिखा है एंसीपी का वो पद कहीं जानता ही नहीं है एंसीपी एंसीपी के सम्विधान में नहीं है कभी लागू नहीं हुआ चौथा कैटेगरी है जिसमें हमने दिखाया सिरफ हाउस लिखके फाइल कर दिया है सिर्फ Zomato का Sales Manager लिखके साइल कर दिया है इत्यादी इत्यादी इस प्रकार से हमने 24 कैटेगरी बनाई 24 कैटेगरी उन 24 कैटेगरी से दर्शाते हैं कि ये सिर्फ मिथ्या प्रचार है fraudulent एफिडेविट से एफिडेविट बनाए गए हैं सिरफ एक जूटे केस को समर्थन देने के लिए और इसका मतलब यह हुआ कि जो अजीत पवार फैक्शन जिसको आप कहते हैं उनके पास कोई समर्थन नहीं है ये बहस और दलील कानूनी कारवाई करें जूटा बयान जूटे हलफ नामे देने के लिए उनको डंडित करें क्रिमिनल आईपीसी जो है डंड सहीता है उसके अंतरगत जो कई सारे शूटे बयान देने के ओफिंस होते हैं उसके विशे में एक्शन ले इत्यादी इत्यादी तो यह मामला चलेगा बीस थारीक को और हमें आशा और विश्वास है कि सत्य की विजय होगी